जैहिंद बिहार SSC का लेके आए है सकेंड़ सिप का कीचर का एक कोश्चन जो सकेंड़ सिप ने पूछा गया था चलिए कोश्चन नमर 1 में करा कि बिहार मद निशेच और उत्पास सुल्क में संसोधन अधिनियम 2022 के अनुसर सराब की धुलाई करने वाले यानि धुलाई करन यह किस देश ने C9019 यात्री बिमान बनाया है तो उप्सन नमर इसका राइट एंसर हो जाएगा उप्सन नमर बिकास रैंकिंग 2022 में किस जीले ने सरबोच अस्थान प्राप्त किया है तो चार का उप्सन नमर इह हो जाएगा इन में से कोई नहीं चलिए कोईशन नमर पांच में तक लेते हैं कोईशन नमर पांच यह कि मौली कदिकारों को लागू करने के लिए नियाले निमली खित में से कीसे जारी कर सकता है तो पांच का राइट एंसर हो जाएगा उप्सन नमर भी रीट पर जारी करता है उप्सन नमर भी इसका महान अधी यानि महान अधी पर है तो है हीरा कुंडबांद और सी इसका राइट एंसर लगा यह कोशन असान था इसके अलावा कोशन सब हाट दिया था चले कोशन नमर अगला देख लेते हैं कोशन नमर साथ करा कि अल आसका मस्जीद जो हाल ही में खबरों में थी वह किस सहर में है तो वह है जेरुसलम में अप्सान नमर 20 का राइट एंसर हो जाएगा कोशन नमर आठ करान इम लिखित में से कौन सा देश नाटो का सदस नहीं है नाटो का जो सदस नहीं हुआ है इनमें से कोई नहीं यानि कि डेनमार्क भी है कनाड़ा भी है वेल्जियम भी है तो उप्सान नमर D जो लगाए होंगे उनका सही हो जाएगा चलिए कोशन नमर 9 देख लेते हैं कोशन नमर 9 में करा कि कथान एक पिर्थभी एक परिवार एक भविस जिसके साथ विरूद है जिसका 9 का राइट एंसर हो जाएगा उप्सान नमर 20 है चलिए अगला कोशन देख कुशन नमर 10 में करा कि संबंध में निमन खिद में से कौन जा कथन सही है तो 10 का राइट एंसर हो जगा उप्सान नमर 2 उप्सान नमर 18 के बिरोध बिद्रोख के वारे में निमन खिद का राइट कथन सही है अप्सन नमर दी जो लगाएंगों इसका राइट एंसर हो जाएगा कोशन नमर तेरह में कर रहा है कि भारत ने किस देश के साथ मिलकर नेटो जीरो इन्युवेशन वर्चुल सेंटर बनाने की घुसना की है तो तेरह कोशन नमर दी जो D हो जाएगा, चलिए अगला question, question नमर 14 में कराया कि भारत की वन उतगाटीत संसद में संतनों के लिए कुल कितने सीटों की प्रवंधक किया गया है तो वहा हो, 14 का हो जाएगा option नमर B 1272, question नमर 15 में कराया कि भारत सरकार ने किसान भीमा दावोग के लिए कौन सा online platform लाउंच किया है तो 15 का राया टेंसर हो जाएगा option नमर A question नमर 16 में कराया कि नासान के moon to mars प्रोग्राम के परमुक के रूप में किने सुलक गया है तो 16 का राया टेंसर हो जाएगा option नमर C अमित छत्रिये question नमर 17 में कराया कि भारत में 1912 की राष्टी ये बन नीती में लेखित देश के कुल भोगवलिक छेट में बन सीथ परतिसत कितना है तो 17 कराया टेंसर हो जाएगा option नमर B 33 परतिसत कितना है 33 परतिसत तो लिए question नमर 18 में देख लेते हैं इम लिखित में कौन सा अस्थानांत्रिक क्रिस्टी की का स्थान है तो 18 कराया टेंसर हो जाएगा option नमर 19 देख लेते हैं एमेजन बेंसिंग में एक बड़े मकान को क्या नाम दिया गया है तो उसे मलोका कहा जाता option नमर 20 कराया टेंसर हो जाएगा question नमर 21 में कराया कि अरव साकर और बंगाल के खाड़ी के अपवाग के तंत्र के बीच मुख जल विभाजक क्या है तो option नमर 20 जो लगाए हो इनका राइट एंसर हो जाएगा अगला question question नमर 22 देख लेते है question नमर 22 में कराया कि सितकाल में उतर पच्छी भारत में सक्रिय रहने वाले पच्मी विशोब उत्पति अस्थल्क क्या है तो बाइस का राइट एंसर हो जाएगा option नमर 20 को कहा जाता है चलिए अगला question question नमर 30 देख लेते है question नमर 30 में कराया कि जी टी तुरुभाट के अनुसार भारत में एम पर करके जलबाई का छेतर क्या है तो तेश का राइट एंसर हो जाएगा option नमर डी उप्यूग इन में से सभी हो जाएगा चलिए अगला question question नमर 22 में देख लेते हैं कि question नमर 22 में कराया कि सीत काल में उतर पच्छिम भारत में सक्रिये रहने वाले पच्छिमी बीचोप का उत्पती अस्थल है तो बाइस का राइट एंसर हो जाएगा option नमर ए ये तो बता दिये थे चलिए अगला question question नमर 25 देख लेते हैं question number 25 कराया निमलिखीत में काउन सी मधरतिय गंगा के मैदानी क्रीशी जलवाई परदेश में भी छेवित है तो पचीस का राइट एंसर हो जाएगा option number D क्या हो जाएगा option number D 25 का right answer option number D हो जाएगा चलिए 26 को देख लेते हैं 26 में कर रहा है कि कौन सार सीत कटी बंध में आता है तो 26 का right answer हो जाएगा option number C साढ़े बासर डिगरी उत्तर अचांस और उत्री धूरुप के बीच में इस्थित होता है चलिए question number 28 देख लेते हैं निमली खित में से कौन सा कथन सही है तो 28 का right answer हो जाएगा D उपीक में सभी सही है जो 28 का D लगाएगा उनका right answer हो जाएगा question number 29 देख लेते हैं 29 में करा किस बर्स विहार प्रांतिय किसान सभा का गठन किया गया है question number 29 देख लेते हैं question number 30 में निमली खित में से कौन सा बिद्रो अंदोलन लंबी दाड़ी रखने पर लगाए गया था तो फागल पंथी बिद्रो प्सन number 20 का right answer हो जाएगा question number 31 में करा कि किस संस में कि मामले में तीन अंग्रेजियों को साजिस करने के लिए कारागार में अबरूद किया गया था 31 का right answer हो जाएगा option number A sorry option number C नासिक सरयन्त मामला में चलिए अगला question question number 32 देख लेते हैं कि पूना पैक्ट का उदेश किया था तो पूना पैक्ट का उदेश जो था हुआ दलित बर्ग का राज नितिक परती निधित में option number A इसका right answer हो जाएगा question number 33 देख लेते हैं question number 33 में करा कि पर्था माखिल भारतिय कांग्रेश समाजबादी सम्मेलन कहां हुआ था तो 33 का right answer हो जाएगा option number C पटना में हुआ था question number 34 में बोल रहा है कि बायो गुराफी of कुमर सिंग एंड अमर सिंग के लेखा कौन है तो 34 का right answer हो जाएगा option number B का लिंग करदत question number 35 में देख लेते हैं कि सुभाचन बोस भारतिय राष्ट्य कांग्रेश के तिरपूरा दिभेशन में किसको हराकर अध्यच बने थे तो 35 का right answer हो जाएगा option number C पटा भी सिता रमाईया को हराकर बने थे question number 36 देख लेते हैं 36 में कराया है डाक्टर भी मावमेत कर के विसाय में लिखित में से कौन से सही है तो 36 का right answer हो जाएगा option number B एनिवेसेंट से 38 को देख लेते हैं 38 में कराया कि भारतिर स्वतंता संगर के दोरान किसमें स्वदेश वावन समितिक का गठन किया है तो 38 का right answer हो जाएगा option number C अजबिन कुमार दत को किया गया है 49 में देख लेते हैं 49 का राकी चंपारन नील अंदोलन के दोरान महात्मा गंधी के साथ कौन थे जिनके साथ तीनों थे आनिया option number D इसका right answer हो जाएगा 40 को देख लेते हैं 40 में करा कि किसी दिथी को अगस्त करान थी 1942 के दोरान लिनित्गों ने पटना एबम इसके आसपास की भीड को गोली चलाने का देश दिया था तुगा पांच अगस्त था उन माना जाता है तो 42 का right answer हो जाएगा option number C समिधान तथा इसकी अधारभूत संडचना चलिए question number 43 देख लेते हैं question number 43 में भारत की केंद्री सरकार का पंचायती राज मंत्राली निमिक्षित में से किस निर्मीत यानि किस बरस निर्मीत हुआ था इसका right answer हो जाएगा option number B 2004 में चलिए question number 44 देख लेते हैं 44 में करा है कि इनमें से कौन सब विस्वाज करता था कि एक समाजबादी समाज भविस्व का प्राकिर्तिक समाद था तो 44 का right answer हो जाएगा option number C काल मार्स question number 45 देख लेते हैं इसमें से कौन दी social convention से पुष्टक के लेखक हैं तो 45 का right answer हो जाएगा option number A रूसो चलिए अगला question question number 46 देख लेते हैं पाकिस्तान आफ दा पार्टिसन आफ इंडिया की किस ने लिखा तो 45 का right answer हो जाएगा option number A डक्टर भीम रम्ज अमेदकर चलिए अगला question question number 49 देख लेते हैं कि आर्लेंड को जवर्दवस्ती उनाइटट किंडम ने कब मिला लिया था तो 1801 में मिला लिया था option number A इसका right answer हो जाएगा चलिए question number 50 में देख लेते हैं कि सर्विस इच्छा यान किसने पर रर्म किया था पचास का right answer हो जाएगा option number A टल विहारी बाजपेने एक आमन को कर रहा है कि स्रिलंका कब स्वतन्त हुआ था स्रिलंका 1948 में स्वतन्त हुआ था चलिए अगला question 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 number 22 कर रहा है कि अनपूर्णा योजना रासन कार्ट किसके लिए है तो वह बीर्दवा गरीबे लोगों के पैंसर बड़ से अधिक होने के जानी option number C इसका right answer हो जाएगा question number 53 है तो 53 मिलान करने वाला था तो 53 का right answer हो जाएगा option number 20 का right answer हो जाएगा question number 4 देख लेते हैं question number 84 का कर रहा है भारत में परेश की स्वतनता लोगों को राप्त है यह option number A हो पाये जाता है तो 56 का राइ िंसलो जाए एक से अधिक यानी इन्य Baptist रर जाएन्सनी का रिवच्छ अफ्यक्ति नम्र लिवक ऐंट्वित बहुससर को म faut-10 का राइण स्रूज़ गए ऑन को समया को सब्सक्र एक सथा में करा कि भीछाट में मी THेन सिरुत इख औरुद सबसे कम होता है तो वह होता है अगला कोश्चन रख लेते हैं 65 है कि राम सर्वल्मेलन किसके सनच्छन से चुड़ा हुआ है तो 65 का राइट एंसर हो जागा अपशन नुमर B आर्थ भूमी से कोश्चन नमर 66 में कर रहा है कि इताई इताई रोक किसके कारण होता है तो ताई टाई रोग जो होता है हुआ केडिमियं के कारण होता है प्रस्तितिक तंत्र में बायकार का उर्जा परवा मोडल गिसके द्वारा गिया गया है तो 68 का राइट एंसर हो जाएगा और आम, य्यानि, कौ शली BBQ कहा है, तो सलीम अली पखे पच्छीव अभयारन जो है, तोहे हैं मधपड़श में, अप्सन आमर 20 का राइट एंसर होझेगा, एकातर का राइट एंसर होजेगा, ऐकातर इसके बाद है रिजिनिंग और माइथ का कोच्चन जो अगला वीडियो में लेके राएंगे इतना रहा जिक्या का कोच्चन तब तक के लिए जैहीन जैभारत